सब्सक्राइब करें shravan lecturer चैनल को और बेल आइकन दबाएँ सबसे पहले वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एक इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल देखने वाले हैं और साथ ही साथ हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि किसी परिपथ में कोई जो प्रतिरोध है समांतर क्रम या श्रेणी क्रम में लगा हो तो हम उसे कैसे सॉल्व करते हैं, और साथ में ही बताऊंगा कि धारा भी कैसे ज्ञात करते हैं कि ऐसे अगर आपका परिपथ है तो इसमें हम प्रवाहित धारा कैसे ज्ञात करेंगे। और साथ ही ये आपका इम्पोर्टेंट भी है, तीन बार आ भी चुका है, 2015 में आया है एंड 2017 में, 2018 में। तो दोस्तों तैयारी लगातार चल रही है, अगर आप लोग चैनल से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाइए। तो आइए हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में प्रवाहित धारा ज्ञात कीजिए। एक परिपथ है, ठीक है। अब इसमें मैंने 10 वोल्ट का विभवांतर लगाया है, ठीक है। इसमें मैंने 10 वोल्ट का क्या लगाया है, विभवांतर। और यहाँ देखिए 2 ओम का प्रतिरोध लगा हुआ है और यहाँ 4 ओम का और यहाँ 4 ओम का। ओम जो है प्रतिरोध का मात्रक है और ओम को हम इस टाइप से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ 2 ओम का प्रतिरोध लगा हुआ है, यहाँ 4 ओम, यहाँ 4 ओम। तो आइए हम लोग इसे सॉल्व करते हैं, कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए ये जो आपका 4 ओम है और ये 4 ओम, ये आपका जो है समांतर क्रम में है। अगर आप लोग समांतर क्रम श्रेणी क्रम संयोजन का निगमन करना नहीं जानते हैं तो मैंने एक प्लेलिस्ट बना हुआ है निगमन का, उसमें जाके फिजिक्स के सभी निगमन को देख लीजिए, ठीक है। तो ये आपका जो है 4 ओम एंड 4 ओम, ये दोनों क्या है, समांतर क्रम में है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ कि जो आपके 4 ओम तथा 4 ओम दो प्रतिरोध हैं, तो यहाँ आप लोग लिख दीजिए हल, ठीक है। हल में आप लोग देखिए, हल में आप लोगों को देखना है कि 4 ओम तथा 4 ओम, 4 ओम तथा 4 ओम जो हैं दो प्रतिरोध, 4 ओम तथा 4 ओम यानी कि दो प्रतिरोध, प्रतिरोध समांतर क्रम में है, समांतर क्रम में है, ये समांतर क्रम में लगे हुए हैं, यहाँ बात एक ही है, ठीक है। तो समांतर क्रम में है। अब दोस्तों समांतर क्रम का फार्मूला होता है, आइए हम लोग देखते हैं। फार्मूला होता है वन अपान आर बराबर one upon R one plus one upon R two, ठीक है।
अब आगे देखते हैं, यहाँ हम लोग रखते हैं इसका मान चार ओम, तो हम लोग एक जगह रखेंगे, हमें आर ज्ञात कर लेना है। और पहले प्रतिरोध के लिए हम चार ओम रखेंगे और दूसरे के लिए भी चार ओम, क्योंकि ये दोनों जो है श्रेणी क्रम है। अगर तीन होता तो plus one upon R three कर देते, ठीक है। तो अब हम इसे सॉल्व करते हैं। इसका जो देखिए अब इसका हर तो बराबर है वन अपान आर कर दीजिए आगे, इसका हर बराबर है चार नीचे कर दीजिए, एक और एक दो, यानी कि वन अपान टू। और जब हम दोस्तों ये उल्टा है सीधा करेंगे, इसे भी उल्टा है यानी कि इसे भी जब हम ऊपर करेंगे, यानी कि दो एकन्नम दो, तो क्रॉस करा दीजिए आर एकन्नम आर, यानी कि आर बराबर दो ओम। तो यहाँ आपको मिला आर बराबर दो ओम, ठीक है। अब यहाँ हमें मिला है आर बराबर दो ओम, तो आप यहाँ समझिए हमें इन दोनों के बीच में मिला है, यहाँ हमें मिला हुआ है। अब यहाँ से आप देखिए दोनों श्रेणी क्रम में लग गए, यहाँ हमें मिला है और ये यहाँ है, तो ये दोनों आप लोग देखिए श्रेणी क्रम में हो गए, ठीक है। तो अब हम इसे श्रेणी क्रम में जोड़ लेंगे, तो आप लोग यहाँ लिख दीजिए पुनः हमें ये दो ओम मिला हुआ है और वो भी दो ओम है, तो पुनः यहाँ आप लोग लिख दीजिए पुनः दो ओम तथा दो ओम श्रेणी क्रम, किस क्रम में? श्रेणी क्रम में लगे हुए हैं, दोनों श्रेणी क्रम में लगे हुए हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं, दोनों श्रेणी क्रम में हैं, तो अब हम इन दोनों को जोड़ लेंगे। जो हमारा आर बराबर होगा, ये फार्मूला होता है आर बराबर या आर बराबर कर दीजिए R one plus R two, ठीक है। तो हमारा दोस्तों ये देखिए, एक तो हमारा आर एन यही है आर आर वन, क्योंकि दोस्तों ये देखिए बीच में प्राप्त हुआ है, तो ये दोनों जो है श्रेणी क्रम में है, तो यहाँ और ये दो ओम, ये दो ओम दोनों प्लस कर देंगे, ठीक है। हल आप लोग ध्यान से समझिए, यहाँ अब समाप्त ही होने वाला है। दो ओम प्लस दो ओम दोनों जब हम जोड़ेंगे तो आर बराबर हमें मिलेगा चार ओम। तो यही आपका मिल गया चार ओम। अब हमें धारा ज्ञात करना है, तो आप लोग ओम का नियम तो जानते ही होंगे, बी बराबर I R, ठीक है, ओम का नियम। तो आप लोगों को ओम का नियम तो पता ही होगा, बी बराबर जो होता है I R. अगर ओम का नियम नहीं जानते हो तो मैंने एक वीडियो बना दिया है, उसमें जाके देख लीजिए। बी बराबर I R, हमें धारा ज्ञात करना है तो इसे हम इधर कर देते हैं और बी अपान आर कर देते हैं। और बी जो हमारा है, ठीक है, बी हमारा दस वोल्ट है, परिपथ में देख लीजिए दस वोल्ट। तो यहाँ हम लोग दस वोल्ट we के स्थान पर रख देते हैं। तो यहाँ हम दस वोल्ट और आई जो है बराबर है, और ये हमें क्या प्राप्त हुआ था फोर ओम। तो यहाँ हम जब इसे डिवाइड करेंगे तो देख सकते हैं आप लोग, इधर हम चार को दस से कर देते हैं, चार का तब दो बार ले जाएंगे, एट एंड आप लोग कंफ्यूज ना होइए, यहाँ मैं दशमलव बढ़ाता हूँ, यहाँ फाइव, तो यहाँ आपका समाप्त हो जाएगा। तो यहाँ दो पॉइंट पाँच एम्पियर, एम्पियर, ठीक है, दो पॉइंट पाँच एम्पियर ये धारा आपको प्राप्त हो गया। यही आपका आंसर हो गया। एंड ये आपको ऐसे ही ज्ञात करना है। अगर इस प्रकार के न्यूमेरिकल आए, धारा ज्ञात कीजिए, प्रतिरोध ज्ञात कीजिए या विभवांतर ज्ञात कीजिए, तो ऐसे ही लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को पसंद आया होगा और आप लोग इसे नोट्स भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, एक एक स्टेप नोट कर लीजिए। पहले तो आप लोगों को ये परिपथ बना लेना है सर्किट, और फिर आप लोगों को इसे नोट करते हुए चलना है। और अगर आप लोगों को नहीं समझ में आया हो तो मेरा दोबारा बताने से अच्छा आप लोग वीडियो पीछे करके दोबारा समझ लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों ये आप लोग ऐसे लगा सकते हैं और हमें आई बराबर यहाँ दो पॉइंट पाँच एम्पियर मिल जाता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप हमारे चैनल से जुड़कर और अच्छे से एजुकेशन कर सकें और अच्छे से तैयारी कर सकें। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।